Hello everyone, BSA tricky classes में आप सभी का स्वागत है। और आज मैं आपको हिंदी के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न कराऊंगा जो आपके आने वाले एग्ज़ाम B.ED के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिए, हमने टारगेट लेकर रखा है, टारगेट लेकर रखा है कि आपके 250 मार्क्स का टारगेट, 250 मार्क्स का टारगेट। अगर आप 240 के आसपास तक ले आते हो, ठीक, तो आपको सरकारी कॉलेज आराम से मिल जाएगा। हमने आपका टारगेट रखा है 250, आपको 250 नंबर लाना है। इसलिए जो भी आपको पढ़ाया जाता है BSA Tricky Classes पर, जो भी आपको पढ़ाया जाता है, आपको B.ED की क्लास दी जाती है, आप उनको सही तरीके से पढ़ें, ठीक है, उनके, उनके नोट्स बनाएं और उनका प्रॉपर तरीके से रिवाइज़ करते रहें टाइम टू टाइम। इसलिए तो आपके आराम से 250 मार्क्स आ जाएंगे और आपको सरकारी कॉलेज में एक सीट आपकी पक्की हो जाएगी। देखिए, इस तरह से पहला प्रश्न हम लोगों के सामने है, तत्सम शब्द का चयन कीजिए, कृष्ण, काम, काठ या कूड़ा। देखिए, इसका सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका कृष्ण। इसमें जो कृष्ण शब्द है ना, इसमें जो कृष्ण शब्द है, इसमें जो कृष्ण शब्द है वो तत्सम है। अब आप लोग मुझे बता दीजिए कि काम का तत्सम क्या होगा? काम का तत्सम क्या होगा? <clears throat> देखिए, काम का तत्सम हो जाएगा कर्म, काम का तत्सम कर्म हो जाएगा। और कूड़े का, कूड़े का तत्सम क्या हो जाएगा? कूड़े का तत्सम हो जाएगा कूट, कूड़े का तत्सम हो जाएगा कूट, काम का हो जाएगा कर्म, और काठ का तत्सम क्या हो जाएगा? काठ का तत्सम, तत्सम हो जाएगा काष्ठ। ठीक है, इस तरह से इन सभी के आपको तत्सम याद रखना है। अगला प्रश्न देखिए, कारज, काम, कर्म, करण, इसमें से कौन सा तत्सम शब्द है? आपको फिर से एक बार तत्सम शब्द दे दिया गया है और इसमें से आपको तत्सम बताना है कि इसमें से कौन सा शब्द जो है वो तत्सम शब्द है। देखिए, अभी मैंने आपको बताया था कि काम का तत्सम क्या होता है। काम का तत्सम होता है, काम का तत्सम होता है कर्म, काम का तत्सम होता है कर्म, और इसमें तत्सम शब्द ही पूछा है तो ये हो जाएगा कर्म। इसका उत्तर हो जाएगा सी, कर्म। जबकि मैं आपको बता दूं, ये जो कारज शब्द है, कारज, कारज शब्द जो है ये तद्भव शब्द है, ठीक है, ये तद्भव शब्द है और इसका तत्सम हो जाएगा कार्य।
इसका सही उत्तर आप लोग बताएं। निम्नलिखित प्रत्येक वाक्य खंड के लिए उसके नीचे दिए गए विकल्पों में से सही शब्द चुनिए। जिसका पति परदेश से लौटा हो, जिसका पति परदेश से लौटा हो उसको क्या बोलेंगे? आतिथेयी, आत्मघाती, आजीवन या आगत पतिका। देखिए इसका सही उत्तर जो हो जाएगा, इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा आगत पतिका, यानी कि जिसका पति परदेश से लौटा हो उसको हम लोग आगत पतिका कहते हैं। अब आप लोग मुझे बताएं <clears throat> कि आतिथेयी का मतलब क्या होता है और आत्मघाती का मतलब क्या होता है और आजीवन का मतलब क्या होता है। देखिए आजीवन का मतलब होता है पूरे जीवन में, आजीवन का मतलब होता है पूरे जीवन में, आपको ये याद रखना है, पूरे जीवन में, ठीक है। अब आप लोग मुझे बताएं आत्मघाती का मतलब क्या होता है। <clears throat> देखिए आत्मघाती का मतलब होता है, आत्मघाती का मतलब होता है, एक सेकेंड, आत्मघाती का मतलब होता है <clears throat> जो अपनी, जो अपनी हत्या कर लेता है, जो अपनी हत्या कर लेता है उसको आत्मघाती बोलते हैं, ठीक है। आजीवन यानी कि पूरे जीवन में, ठीक है। आगत पतिका यानी कि जिसका पति परदेश से लौटा हो। और आतिथेयी का मतलब क्या होता है? आतिथेयी का मतलब क्या होता है आपको बताना है। आतिथेयी का मतलब क्या होता है? आतिथेयी यानी कि अतिथि की सेवा करने वाला, अतिथि की सेवा करने वाला, अतिथि की सेवा करने वाले को हम आतिथेयी बोलते हैं। अगला प्रश्न हम सभी के सामने, देखिए जितने लोग भी लाइव देख रहे हैं, ठीक है, उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि वो एक एक ग्रुप में इस वीडियो को ज़रूर शेयर कर दें, ठीक है, और जो लाइव देख रहे हैं और उनकी तादाद बढ़ाएं। सभी लोग शेयर कर दें पहले क्लास को। सभी से मेरी रिक्वेस्ट है कि वो क्लास को सबसे पहले शेयर कर दें, फिर मैं पढ़ाना स्टार्ट करूं। शेयर कर दें और जिन्होंने लाइक नहीं किया है वो लाइक कर दें। देखिए वो कवि जो तत्काल कविता कर डालता है, आशु कवि, आश्वस्त, आवधिक या आयातक, क्या कहलाता है जो तत्काल कविता कर देता है? इसका सही उत्तर आप लोग बताएं। देखिए इसका सही उत्तर हो जाएगा, इसका सही उत्तर हो जाएगा आशु कवि। आशु कवि जो होता है वो तत्काल कविता करता है, ठीक है, तत्काल कविता करता है। अब आश्वस्त का मतलब क्या होता है? आश्वस्त का मतलब क्या होता है? आश्वस्त का मतलब होता है जिसे दिलासा दिलाया गया हो, जिसे दिलासा दिलाया गया हो, जिसे दिलासा दिलाया गया हो, जिसे दिलासा दिलाया गया हो तो उसको क्या कहते हैं? आश्वस्त कहते हैं। आवधिक का मतलब क्या होता है आपको बताना है। आवधिक का मतलब, आवधिक का मतलब होता है अवधि से संबंध रखने वाला, अवधि से संबंध रखने वाला, अवधि से संबंध रखने वाले को हम आवधिक कहते हैं। और आयातक का मतलब क्या होता है? आयातक का यानी कि दूसरे देश से वस्तुओं का आयात करना आयातक कहलाता है, ठीक है। ऊपर की ओर उछलता हुआ, इसको क्या बोलेंगे? उच्छिप्त बोलेंगे, उत्तरदायी बोलेंगे, उपकृत बोलेंगे, उर्वरा बोलेंगे। देखिए आपके उत्तर प्रदेश B.ED के लिए ये क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आप इसको शेयर कर दें, लाइक कर दें। और इसका टारगेट हम लोग रखेंगे सौ लाइक्स का, ठीक है। सौ लाइक्स का इसका हम लोग टारगेट रखेंगे कि इस जो मैं वीडियो दे रहा हूँ इस पर आप लोग सौ लाइक्स ज़रूर करें, सौ लाइक्स को कंप्लीट कर दें, सौ लाइक्स को कंप्लीट कर दें, ठीक है। इसका उत्तर बताइए, उत्क्षिप्त, उत्तरदायी, उपकृत या उर्वरा। देखिए उत्तर, इसका सही उत्तर जो हो जाएगा, इसका सही उत्तर हो जाएगा, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऊपर की ओर उछलता हुआ, यानी कि उत्क्षिप्त। ऊपर की ओर उछलते हुए को हम लोग उत्क्षिप्त बोलेंगे। और उत्तरदायी का मतलब क्या होता है? जिस पर किसी काम का उत्तरदायित्व हो, जिस पर किसी काम का उत्तरदायित्व हो, जिस पर किसी काम का उत्तरदायित्व हो उसको उत्तरदायी बोलेंगे। उपकृत किसको बोलेंगे? <coughs> उपकृत का बताएं आप लोग, उपकृत किसको बोलेंगे? जिस पर उपकार किया गया हो, उपकार किया गया हो, जिस पर उपकार किया गया हो, जिस पर उपकार किया गया हो उसको उपकृत बोलेंगे। और उर्वरा किसको बोलेंगे? उर्वरा किसको बोलेंगे? जो भूमि उपजाऊ हो, जो भूमि उपजाऊ हो, भूमि उपजाऊ हो उसको हम लोग क्या बोलेंगे? उसको हम लोग उर्वरा बोलेंगे, ठीक है। अच्छा, आप लोग मुझे यहाँ पर ये बात, एक बात बता दो कि मैं सोच रहा हूँ एक तो जैसे कि ठीक है, प्रैक्टिस, हिंदी की प्रैक्टिस करवाऊँ आपको, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आपको करवाऊँ, या एक प्रैक्टिस की क्लास ना करवाकर एक ऐसी आपकी क्लास लाऊं कि जिसमें जैसे कि वर्णमाला चैप्टर है, ठीक है, वर्णमाला मान लीजिए चैप्टर है, वर्णमाला चैप्टर है, तो इसके मैं जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण इस चैप्टर के जो लगभग अस्सी क्वेश्चन है, ठीक है, अस्सी से ज़्यादा क्वेश्चन है या सौ क्वेश्चन है, इसके महत्वपूर्ण प्रश्न करा दूँ, या ऐसी क्लास लाऊं, या प्रैक्टिस की क्लास लाऊं ये जो चल रही है, यानी कि सारे चैप्टर के क्वेश्चन एक ही वीडियो में, या मैं ऐसी क्लास लाऊं कि वर्णमाला के सौ क्वेश्चन आपको दे दूँ, ठीक है, उसके बाद संधि के जो महत्वपूर्ण प्रश्न है सौ प्रश्न वो आपको करा दूँ क्लास में, समास के जो सौ प्रश्न है वो आपके महत्वपूर्ण है वो आपकी क्लास में लगा दूँ। किस तरह की आप लोग क्लास लेना पसंद करेंगे ये आप लोग आज कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। आप जैसे जैसे लोग की तादाद ज़्यादा होगी, ठीक है, जो लोग ज़्यादा क्लास के बारे में कहेंगे, ठीक है, मैं वो क्लास कल से स्टार्ट कर दूँगा, प्रैक्टिस की, ठीक है, या चैप्टर वाइज प्रैक्टिस की या चैप्टर वाइज। तो अगर आपको प्रैक्टिस की क्लास चाहिए हो तो आप लोग, ठीक है, पी लिख दीजिएगा कमेंट सेक्शन में, वन सेकेंड, कमेंट सेक्शन में आप लोग पी लिख दीजिएगा, ठीक है, पी लिख दीजिएगा, और जिसको प्रैक्टिस की क्लास चाहिए हो, ठीक है, और जिसको चैप्टर वाइज क्लास चाहिए हो वो सी लिख दीजिएगा, ठीक है, वो सी लिख दीजिएगा। बस इतना करना है आपको। अगले प्रश्न पर हम लोग बढ़ते हैं। विद्वानों का सर्वत्र सम्मान किया जाता है, विद्वानों का सर्व, ठीक है, सम्मान किया जाता है। इसमें से जो सही विकल्प हो आपको वो चुनना है, अपमानित, अपमान, सज़ा या पुरस्कृत। देखिए विद्वानों का सम्मान किया जाता है, इसका आप लोगों को, ठीक है, विलोम बताना है। सम्मान का विलोम क्या हो जाएगा? सम्मान का विलोम हो जाएगा अपमान। सम्मान का विलोम क्या हो जाएगा? सम्मान का विलोम हो जाएगा अपमान, ठीक है। अब यहाँ पर शब्द एक लिखा हुआ है अपमानित, अपमानित का आप लोगों को विलोम बताना है। अपमानित का विलोम क्या हो जाएगा? अपमानित का विलोम हो जाएगा सम्मानित। अपमानित का विलोम हो जाएगा सम्मानित, ठीक है। उसके बाद अपमान का विलोम हो जाएगा सम्मान। सज़ा का विलोम क्या हो जाएगा? सज़ा का विलोम हो जाएगा दंडित। सज़ा का विलोम हो जाएगा दंडित। सज़ा का विलोम हो जाएगा दंडित। उसके बाद पुरस्कृत का विलोम क्या हो जाएगा? पुरस्कृत का विलोम आपको बताना है क्या हो जाएगा। चलिए सॉरी, सज़ा का यहाँ पर जो है वो पुरस्कार हो जाएगा, सज़ा का पुरस्कार हो जाएगा विलोम, ठीक है। और पुरस्कृत का विलोम क्या हो जाएगा? पुरस्कार, पुरस्कृत का विलोम हो जाएगा दंडित, ठीक है। अगले प्रश्न पर हम लोग बढ़ते हैं। ये सब बेमेल चीज़ें हैं, <coughs> ये सब बेमेल चीज़ें हैं, इसका सही उत्तर आप लोग बताएं। संगत, सुडौल, अतरंग या घटिया। देखिए सुडौल का, सुडौल का जो विलोम होता है वो क्या होता है? ठीक है, सुडौल का <coughs> सुडौल का विलोम होता है बेडौल, बहिर अंतरंग का होता है बहिरंग और घटिया का होता है बढ़िया। तो इस तरह से हमारा सही उत्तर हो जाएगा संगत। <coughs> ठीक है, अगला प्रश्न आप सभी के सामने। निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न में दिए गए शब्द में युक्त संधि के प्रकार का चयन उसके नीचे दिए गए विकल्पों में से कीजिए। इसमें आपको बताना है कि निष्पाप में कौन सी संधि है, यण संधि है, गुण संधि है, व्यंजन संधि है या विसर्ग संधि है। इसमें सही संधि भी बताना है और निष्पाप की संधि होगी क्या, आपको ये भी बताना है, आपको ये भी बताना है। देखिए निष्पाप की सबसे पहले हम लोग संधि निकाल लेते हैं। तो निष्पाप की संधि क्या हो जाएगी? निः प्लस पाप, इसकी संधि विच्छेद हो जाएगी। अब इसमें ये देखिए ये विसर्ग आ रहा है, ठीक है, तो इसमें विसर्ग संधि हो जाएगी, ठीक है। अगले प्रश्न पर हम लोग बढ़ते हैं। अन्वेषण, अन्वेषण गुण, गुण संधि, यण संधि, दीर्घ संधि, व्यंजन संधि, कौन सी संधि है अन्वेषण में? <clears throat> ठीक है, अन्वेषण की संधि विच्छेद भी बताना है आपको, कौन सी संधि है और इसकी संधि विच्छेद भी करना है आपको। देखिए इसमें कौन सी संधि हो जाएगी, इसमें संधि हो जाएगी आपकी यण संधि। यण संधि अन्वेषण में हो जाएगी और अन्वेषण का संधि विच्छेद करेंगे तो किस तरह से होगा? अन्वेषण का संधि विच्छेद अनु प्लस एषण, अनु प्लस एषण, ठीक है। अगला प्रश्न आप सभी के सामने। निर्देश, निम्नलिखित प्रश्नों में सही संधि विच्छेद का चयन कीजिए। समुद्रोर्मी, इसका संधि विच्छेद क्या होगा? समुद्रो प्लस उर्मी, समुद्र प्लस उर्मी, समुद्र प्लस और्मी, समुद्र प्लस ऊर्मी। इसका संधि विच्छेद बताना है आपको सही, और इसमें कौन सी संधि है आपको ये भी बताना है। <clears throat> देखिए इसका सही उत्तर हो जाएगा, इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी समुद्रोर्मी। और इसमें संधि कौन सी है, <coughs> इसमें कौन सी संधि है आपको ये भी बताना है। इसमें गुण, इसमें गुण स्वर संधि है, इसमें गुण स्वर संधि है।
ये रिपीटेड क्वेश्चन हो गया। अगला प्रश्न आप सभी के सामने, निम्नलिखित प्रति सॉरी निर्देश प्रत्येक शब्द के लिए उसके नीचे दिए गए विकल्पों में से उपयुक्त पर्यायवाची शब्द का निशान लगाइए। कंचन, कंचन का पर्यायवाची क्या होगा आपको ये बताना है। कंचन का पर्यायवाची क्या होगा? देखिए इसका सही उत्तर जो हो जाएगा, इसका सही उत्तर हो जाएगा कनक। कनक, कनक जो है ये कंचन का पर्यायवाची है। कनक जो है ये कंचन का पर्यायवाची है। अब काया का पर्यायवाची आपको बताना है और चंद्रमा का। देखिए काया का पर्यायवाची हो जाएगा शरीर। काया का पर्यायवाची हो जाएगा शरीर, ठीक है, काया का पर्यायवाची हो जाएगा शरीर। अब चंद्रमा का पर्यायवाची आपको बताना है। चंद्रमा का एक पर्यायवाची जो इम्पोर्टेंट है राकेश, ठीक है, राकेश जो है चंद्रमा का पर्यायवाची हो जाएगा, ठीक है। अब आपको विपट, <clears throat> विटप का पर्यायवाची बताना है। विटप का पर्यायवाची होगा, याद रखिएगा, वृक्ष। विपट का पर्यायवाची वृक्ष हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न, कांता। इसमें आपको कांता का पर्यायवाची बताना है। इसमें आपको कांता का पर्यायवाची बताना है। चलिए बताइए कांता का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? कांता का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? आभा, मनसिज, रावण या स्त्री। देखिए इसमें जो कांता का पर्यायवाची हो जाएगा वो हो जाएगा स्त्री। कांता का पर्यायवाची स्त्री हो जाएगा। और आभा का पर्यायवाची आप लोग मुझे बताएं। आभा का पर्यायवाची हो जाएगा रोशनी। आभा का पर्यायवाची रोशनी हो जाएगा, ठीक है। और मनसिज का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? मनसिज का पर्यायवाची हो जाएगा कामदेव। मनसिज का पर्यायवाची हो जाएगा कामदेव, ठीक है। और, और रावण का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? रावण का पर्यायवाची हो जाएगा दशानन। दशानन ये रावण का पर्यायवाची हो जाएगा। और स्त्री का एक पर्यायवाची कांता हो जाएगा। अगला प्रश्न हम सभी के सामने, निम्नलिखित प्रश्नों में प्रत्येक मुहावरे के लिए चार विकल्प दिए गए हैं, इनमें से एक उचित एवं सही विकल्प का चयन कीजिए। अंक भरना का मीनिंग क्या होता है? मुहावरे का अर्थ क्या होता है? दिल भराना, लज्जित होना, गले लगाना या शाबाशी देना। अंक भरने का मतलब क्या होता है? अंक भरना ये मुहावरा कौन सा है? अंक भरना, देखिए गले लगाना, अंक भरने का अर्थ हो जाएगा गले लगाना। अगला प्रश्न आप सभी के सामने, आँख का पानी ढलना, इस मुहावरे का अर्थ आपको बताना है। आँख का पानी ढलना, इसका सही उत्तर आप लोगों का हो जाएगा निर्लज्ज होना। निर्लज्ज होना इसका सही उत्तर हो जाएगा।
आंखों में सरसों फूलना, इस मुहावरे का सही अर्थ बताएं आप लोग। आंखों में सरसों फूलना, विवेक न होना। इसका सही उत्तर हो जाएगा आप लोगों का विवेक न होना। मनुष्य अपने डैश का निर्माता स्वयं ही है, भाग्य, ग्रह, काम या वस्त्र। मनुष्य अपने भाग्य का निर्माता स्वयं ही है। अगला प्रश्न आप सभी के सामने, मनुष्य अपने डैश का निर्माता स्वयं ही है, भाग्य। ये रिपीटेड क्वेश्चन हो गया। मैं बचपन को बुला रही थी, बोल उठी बिटिया मेरी, उपरोक्त पंक्तियां किस कवित्री ने कही हैं? ये भी प्रश्न कई बार एग्जाम में आ चुका है। इसका सही उत्तर आप लोग बताएं। ये सुभद्रा कुमारी चौहान ने ये पंक्ति लिखी थी। ठीक है, इसका सही उत्तर हो जाएगा बी, सुभद्रा कुमारी चौहान। अगला प्रश्न आप सभी के सामने, आंसू काव्य ग्रंथ निम्न में से किसका है? भारतेंदु हरिश्चंद्र, राम नरेश त्रिपाठी, जयशंकर प्रसाद या श्रीधर पाठक। देखिए इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका जयशंकर प्रसाद, जयशंकर प्रसाद। ठीक है, और अंधेरी नगरी किसकी है? अंधेरी नगरी ये तुम्हारी भारतेंदु हरिश्चंद्र की है। ठीक है, अगला प्रश्न, पर्वत कहता शीश उठाकर तुम भी ऊंचे बन जाओ, उपरोक्त पंक्तियां किस कवि ने कही हैं? रामधारी सिंह दिनकर, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, द्वारिका प्रसाद महेश्वरी या सोहन लाल द्विवेदी। इसका सही उत्तर हो जाएगा सोहन लाल द्विवेदी। सोहन लाल द्विवेदी ने ये पंक्तियां कही हैं। इसका सही उत्तर आप लोग बताएं, पृथ्वी डैश सूर्य की परिक्रमा करती है, अभिराम, अविराम, अक्सर या ज़्यादातर। यानी कि पृथ्वी जो है सूर्य की परिक्रमा बिना रुके करती है, और बिना रुके का मतलब क्या हो जाएगा? अविराम। बिना रुके का मतलब हो जाएगा अविराम। इसका सही उत्तर हो जाएगा अविराम। और मैं आपको बता दूं कि पृथ्वी जो है, पृथ्वी जो है सूर्य की परिक्रमा तीन सौ पैंसठ सही एक बटा चार दिन में पूरी करती है। ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, ये, ये जो एक बटा चार है, ठीक है, ये हर चार साल बाद जो है पूरा एक दिन बन जाता है, इसलिए हर चार साल बाद फरवरी अट्ठाईस की ना होकर उनतीस की हो जाती है। अगला प्रश्न आप सभी के सामने, लोकतंत्र में सबको डैश अधिकार होता है, आसमान, निरंतर, असीम या समान।
इसका सही उत्तर हो जाएगा समान। इसका सही उत्तर हो जाएगा समान। अगला प्रश्न आप सभी के सामने, निम्न प्रश्नों में विकल्पों का सही अवलोकन करके उचित विकल्प का चयन करें। अनावृष्टि, इसका मीनिंग क्या हुआ, इसका अर्थ क्या हुआ? वर्षा की अतिशयता, वर्षा का अभाव, वर्षा की न्यूनता या वर्षा की पर्याप्तता। देखिए अनावृष्टि का अर्थ क्या होता है? वर्षा का अभाव। अनावृष्टि का मतलब होता है वर्षा का अभाव और अतिवृष्टि का मतलब होता है वर्षा की अधिकता। और अल्पवृष्टि का मतलब क्या होता है? अल्पवृष्टि का अर्थ होता है वर्षा की न्यूनता। इस तरह से इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, वर्षा का अभाव। समिष भोजी, समिष भोजी जो सब कुछ खाता हो, जो केवल फलाहार करता हो, जो मांस भोजी हो, जो निराहार करता हो, जो निराहार रहता हो। इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका जो मांस भोजी हो, जो मांस भोजी हो उसको हम लोग सामिष कहेंगे। सॉरी गाइस, इसका उत्तर आप लोग बताएं, जिसकी पत्नी मर गई हो उसको क्या बोलेंगे? वियोगी, विधुर, वियुक्त या संतप्त। इसका सही उत्तर आप लोग बताएं, विधुर। जिसकी देखिए पत्नी मर गई हो उसको विधुर बोलते हैं, ठीक, और जिसका पति मर गया हो उसको विधवा बोलते हैं। जिस औरत का पति मर गया हो उसको विधवा बोलते हैं और जिस आदमी की औरत मर गई हो उसको विधुर बोलते हैं। इस तरह से इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, विधुर। जो जीवन के चौथे आश्रम में हो उसको क्या कहेंगे? आश्रमवासी, त्यागी, सन्यासी या तपस्वी। उसको क्या कहेंगे? उसको कहेंगे सन्यासी, उसको सन्यासी कहेंगे। नारी तुम केवल श्रद्धा हो विश्वास रजत नग पत्तल में। <clears throat> ये बताइए, कामायनी, यशोधरा, साकेत या सरोज स्मृति। <clears throat> यानी कि जो आपके सामने पंक्ति दी गई है ये किसके काव्य में है, ये किसके काव्य में थी? ये जयशंकर प्रसाद के <coughs> सॉरी गाइस, ये जयशंकर प्रसाद के जो कामायनी थी ये उसमें पंक्ति थी। कुछ इंपॉर्टेंट पंक्तियाँ होती हैं वही एग्जाम में बार बार पूछी जाती हैं। मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, ये किसने कहा? अरस्तु, प्लेटो, सुकरात या रस्किन ने।
देखिए ये आपका किसने कहा? अरस्तु ने कहा। ये एक बात किसने कही? अरस्तु ने कही। और ये प्लेटो के शिष्य थे, अरस्तु प्लेटो के शिष्य थे। गीतांजलि अमर कृति है, किसकी है? ये गीतांजलि किसकी कृति है? देखिए ये जो कृति है ये रविन्द्रनाथ टैगोर की कृति है गीतांजलि, और इसको उन्होंने 1913 में लिखा था, जिसके लिए इनको नोबेल पुरस्कार भी प्राप्त हुआ है। नयन जो देखा कवल भव निर्मल नीर शरीर उक्ति किस रचना से उद्धृत है? इसका सही उत्तर आप लोग बताएं। ये पद्मावत से ली गई है। मंगल भवन अमंगलम हारी, ये किसने पंक्ति कही थी? ये तुलसीदास ने पंक्ति कही थी। वाच्य होते हैं, आपको वाच्य बताना है कितने प्रकार के होते हैं और कौन-कौन से होते हैं। देखिए वाच्य तीन प्रकार के होते हैं, कर्तवाच्य, कर्मवाच्य, भाववाच्य। निम्न में भाववाच्य बताइए, निम्न में भाववाच्य बताइए। अब चला जाए, अब चला जाए ये भाववाच्य है। हिंदी में वचन होते हैं, हिंदी में वचन होते हैं कितने? हिंदी में वचन <coughs> दो होते हैं, सॉरी हिंदी में वचन दो होते हैं, एक वचन और बहुवचन। संस्कृत में तीन होते हैं। निम्न में सममात्रिक छंद कौन सा है? दोहा, सोरठा, चौपाई या सभी? देखिए चौपाई जो है इसमें सममात्रिक छंद है। प्रत्यय होता है शब्दांश, वाक्यांश, पदांश या पद्यांश। शब्दांश, प्रत्यय होता है शब्दांश। लोकसभा में मंत्रियों का पागलपन स्पष्ट दिखाई देता है। वाक्य में रेखांकित शब्द किस कोटि का उपसर्ग है? पागलपन। देशज, इसका सही उत्तर हो जाएगा देशज। प्रयोग के आधार पर शब्द भेद है। इसका सही उत्तर हो जाएगा दो। इसका सही उत्तर आप लोग बताएं। पनही शब्द का तत्सम रूप है। इसका सही उत्तर हो जाएगा उपानह। उद्यान का शुद्ध वर्ण विच्छेद है। इसका सही उत्तर आप लोग बताएं। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
इनमें से किस धातु से भाषा बनी? आपको ये बताना है किस धातु से भाषा बनी। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, भाष। देखिए, मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि अगर आपको प्रैक्टिस की क्लास चाहिए है, ठीक है, जिसमें मैं महत्वपूर्ण प्रश्न कराऊंगा, 40 से 45 या 50 महत्वपूर्ण प्रश्न कराऊंगा, या आपको चैप्टर वाइज क्लासेस चाहिए है, यानी कि जैसे कि मान लीजिए संधि है, ठीक है, संधि के मैंने, ठीक है, 50 इंपॉर्टेंट प्रश्न करा दिए एक क्लास में, ठीक है, फिर दूसरी क्लास में मैंने समास के करा दिए, तीसरी क्लास में मैंने उपसर्ग के करा दिए, ठीक है, चौथी क्लास में अलंकार के करा दिए। इस तरह से आपको क्लासेस चाहिए हैं। आपको जिस तरह से क्लासेस चाहिए हैं आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता दीजिएगा और आज का अपना स्कोर भी बता दीजिएगा, ठीक है। और क्लास पसंद आई हो तो लाइक कर दें और इसको शेयर ज़रूर कर दें। हर बंदा एक बंदे को शेयर ज़रूर कर दे कम से कम, ठीक है। Okay, bye.